नमस्कार दोस्तों, देश भर में केई लोग अपनी यात्रा के लिए इंडियन रेलवे पर निर्भर है, रेलवे रोजाना करोड़ों लोगों को उनकी मंजिल तक पहुचाती है, इसके साथ रेलवे यात्रियों की सुविदा के लिए लगातार नियमों में बदलाव भी करती रेल यात्रा आराम दायक हो, इसके लिए रेलवे ने कुछ नियम भी बनाए हुए, क्या आप जानते हैं कि ट्रेन्वे सफर करने के दौरान एक वक्त ऐसा आता है, जब आपके सीट पर कोई दूसरा व्यक्ती बैट नहीं सकता है, यही नहीं इस वक्त में कोई टीटी भी कि टिकट चेक नहीं कर सकता है, अगर नहीं जानते हैं तो हम आपको बताते हैं कि ऐसा कौन सा वक्त है जब यह नियम लागू होता है, ट्रेन्वे याता करते हैं तो आपको रेलवे के कुछ खास नियमों की जानकारी होनी चाहिए, रेलवे की तरफ से यात्रियों की सुव जिसे की नीचे बर्थ वाले को परिशानी होती है ऐसे में रेलवे के नियम के मतावित एक खास समय के बीच कोई दूसरा यात्री आपकी सीट पर आपकी मर्जी के बिना भी नहीं बैठ सकता है रेलवे नियमों के मतावित रात 10 बजे से लिए के सुबह 6 बजे तक आप बीच आपको सो जाते हैं और टिटी आपको अपना टिकट दिखाने के लिए कहता है इससे ना सिर्फ आपके नीच खराब होती है बलकि सफर भी ऐसी विधा जनक हो जाता है रेलवे का नियम कहता है कि रात के 10 बजे से लेके सुबह 6 बजे तक यात्री के सोने के दौरान टिटी यात्री का टिकट चेक नहीं कर सकता है लेकिन अगर आपकी यात्रा रात 10 बजे के बास शुरूर होती है तो ये रेलवे का नियम लागू नहीं होता है